तो हमारे यहां से जो 8-10 का बराइपुर लोकल था उसमें मैंने चड़ गया और उसके बाद मैं जदपूर में उतर गया तो हमें बोला गया था 10 को कॉलेज एटेंड करने को लेकिन मेरे घड़ी में 10-5 बाद रहे थे और सामने कॉलेज था तो हम आइक बात मैंने बताना भूली गया तो मैं जा रहा था हमारा जोनिएटी है जदपूर ब्रस तो मैं यहां यहां तो हमारा पहला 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 क्लास था करने को मैं सुंबार आ गया कॉलेज मैं है तो गेट से घुसनों के बाद और उल्वीन देख सकते पेड़ों बीच में यहीं था हमारा building चाहां पर 47 में हमारा class होने बाला था मुझे पहले से पता नहीं है कि वहां पर class है तो मैंने जब हुआ पर जाया और उनकी seniors से उसे पूछा तो नहीं पका правला कि 407 में हमारा class होने बाला है पहले जो मैंने कभी क्लास में नहीं गया था तो मुझे पता भी नहीं था क्लास कैसा होता है तो यह था हमारा क्लास रूम जहांपे हमारा चाहसाद में पहला क्लास था और हमारा केमिश्य डिपार्मेंट के दो ग्रूप में बाटा गया था A और B तो पहले class में हमारा A और B को एक साथ लेका class होने वाला था तो पहले class के बाद मुझे पता चला जो हमारी routine था उसके माफिक हमारा आज एक workshop था लेकिन यह हमारा पहला दिन था इसलिए हमारा वाक्सव था जो वो गया उसके बतले हमें बोला गया कि तुम थोड़ा घूम किया हो तो हम इसलिए उनिवर्सरी में थोड़ा घूमने लगे और तब दुपर के एक और देड़ बज रहते हैं तो इसलिए हमने सुचा हमारा जो साइंस का जो केंटीन था दूस करेंडा में अब लुए ऊपके साहर करेंगे तो इसी कीमिकल की इनियर का देपर्टमेंट तो यह हमारा आचार या पी जो इनि को कीमिकल इंजीनिरेडग मतफूर इन वह वाला तो यह था हमारा SIP का कुछ पाइट्स तो अगर आप चाहे तो सुन सकते हो तो यहीं पी खतम होता है मेरा फार्स ट्यॉप अट कोलेज तो तो अगर आपका अच्छा लगा तो जरूब से जानको सब्सक्राइब कर देना तो तो यहीं पर वाचिंग झायो तो जानको सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो सकते हैं